और अब खबर Meerut से है, जहां पर नोएडा के बिजली विभाग में रिश्वतखोरी का लेवल माउंटेड एवरेस्ट जैसा ऊंचा है। आपको बता दें, यहां पर एक एक्सईएन ने दो कारोबारियों से चौवन लाख रुपए की रिश्वत वसूली है, लेकिन उस एक्सईएन का पाप का घड़ा भर चुका था। तो आपको बता दें, यहां पर गलती से पैसा सरकारी खाते में चला गया। जांच हुई तो मालूम पड़ा कि रिश्वतखोरी के बड़े बड़े महाकाव्य लिखे जा चुके हैं और डेढ़ साल की जांच के बाद आरोपी एक्सईएन संजय शर्मा और विभाग के मुख्य रोकड़िया महेश कुमार को नौकरी से निकाल दिया गया।
पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम के भ्रष्ट एक्सईएन संजय शर्मा और रोकड़िया महेश कुमार को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। मामला उस वक्त का है जब 2019 में ये दोनों नोएडा के नगरीय क्षेत्र द्वितीय में तैनात थे। उसी दौरान एक्सईएन संजय शर्मा ने एक बड़े काम के लिए दो बाहरी लोगों से चौवन लाख रुपए की रिश्वत ली। ये रिश्वत उसने महेश कुमार को सौंप दी और महेश कुमार वो शख्स थे जो हर तरह के राजदार थे संजय शर्मा के और उनके बैंक खाते भी ऑपरेट करते थे। उन्होंने इस रकम को बजाय निजी खाते में डलवाने के सरकारी खाते में ट्रांसफ़र करा दिया, जिसके बाद महकमे में हड़कंप मच गया। तलाश हुई, जांच हुई, जिसमें ये पाया गया कि इस पैसे का कोई सोर्स नहीं है। ये पैसा किस ग्राहक के पास से आया और किस मद में था, इसका कोई जानकारी नहीं मिली। जिसके बाद संजय शर्मा और महेश कुमार के खिलाफ कार्रवाई शुरू हुई, जांच शुरू हुई। चार महीने तक अफसर इस कार्रवाई को दबाए रहे, लेकिन जब मार्च 2020 में इस मामले की खबर BHARat Samachar ने दिखाई तो फिर शासन तक इसकी गूंज हुई, जिसके बाद जो जांच समिति थी उसको बोला गया कि इस पूरे मामले में निष्पक्षता से कड़ी कार्रवाई की जाए। करीब करीब एक साल से ज़्यादा के वक्त के इंतजार के बाद दोनों को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। संजय शर्मा नोएडा से पहले Meerut में तैनात रहे और यहाँ बुनकरों से उगाही के लिए वो काफ़ी बदनाम भी रहे थे। फिलहाल दोनों की जो बर्खास्तगी है नौकरी से वो हो चुकी है, यानी उनको अपने भ्रष्टाचार का जो सबक है वो मिल चुका है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस पूरी कार्रवाई में करीब डेढ़ साल का वक्त लग गया और अगर फर्ज कीजिए ये पैसा सरकारी खाते में ना जाता तो कोई जान भी ना पाता कि आखिर संजय शर्मा कितने बड़े-बड़े गुल खिला रहे हैं। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, BHARat Samachar, Meerut.